तो अब हमारा जो लाइनक्स का इंस्टांस cloud पे रन कर रहा है और हमारे पास यहाँ पे विंडो का क्लाइंट है, तो हम putty को यूज़ करके हम उसको असेस करेंगे। तो हम अपना देखते हैं कि कैसे करना है हमने असेस। तो हमारे केस में हम सबसे पहले क्या करेंगे, अपना जो लाइनक्स वेब सर्वर है उसका क्या करेंगे, पब्लिक आईपी एड्रेस नोट कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने ये एक पब्लिक एड्रेस मिला हुआ है, प्राइवेट है, प्राइवेट से हम एक्सेस नहीं कर सकते इंटरनेट से। आप जो डीएनएस नाम है उससे भी आप क्या कर सकते हो, एक्सेस कर सकते हो। तो यहाँ पे हमने यहाँ पे कॉपी कर लेते हैं। उसके बाद हम अपना यहाँ पे putty को सॉफ्टवेयर को ओपन कर लेते हैं। आपके हो सकता है डेस्कटॉप पे पड़ा हो तो आपने उसको क्लिक करोगे तो ये आपका ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने कई चीज़ें यहाँ पे पुट करनी है। सबसे पहले हमने उसका आईपी एड्रेस या डीएनएस नाम दे देना है। तो हमारे केस में ये हम ये पेस्ट कर देते हैं जो पब्लिक आईपी एड्रेस है। फिर हमने क्या करना है, यहाँ पे डाटा पे आ जाना है। ये जो हमारी लाइनक्स चलाई है उसके अंदर एक डिफ़ॉल्ट यूज़र क्रिएट हो जाता है जिसका नाम क्या है, EC2 हमारे पास यूज़र है। तो हम ये वाला यूज़र एंटर कर देते हैं क्योंकि हमें एसेस करने के लिए एक उसका एड्रेस चाहिए, एक यूज़र नेम चाहिए, ठीक है। फिर हमारे पास एक प्राइवेट की चाहिए। तो यहाँ पे आपने डाटा पे ऑथ पे ऑथ पे आने के बाद आपने प्राइवेट की को स्पेसिफाई कर देना है, ब्राउज़। तो हमारी जो प्राइवेट की है हमने जो डाउनलोड की थी और उसको कन्वर्ट किया था वो डेस्कटॉप में एच डाटा के फोल्डर के नाम से है। तो वहाँ पे ये हमारी की है। वहाँ पे पेम भी पड़ी हुई है एक फॉर्मेट में, बट क्योंकि हम putty से एक्सेस करते हैं तो putty प्राइवेट की हमें चाहिए, तो ये वाली की को हम सिलेक्ट कर लेते हैं। फिर हमने कुछ और चीज़ें करनी है जैसे कनेक्शन टाइम आउट। अब हम कुछ देर अगर एक्टिविटी नहीं करेंगे, कुछ देर मीन असेस करने के बाद कुछ वहाँ पे कमांड्स वगैरह नहीं टाइप करेंगे तो कनेक्शन टर्मिनेट हो जाता है। तो इसलिए आप यहाँ पे थोड़ा सा टाइम सेट कर देते हो, सेकंड्स बिटवीन कीप लाइव। यहाँ पे हम एक 60 सेकंड का जो टाइम सेट कर देते हैं। तो ये क्या करेगा, कीप लाइव मैसेज सेंड करता रहेगा, उससे हमारा जो कनेक्शन टर्मिनेट नहीं होगा। तो हमने थोड़ा सा, क्योंकि ये जब ओपन होगा तो विंडो बड़ी जो फ़ॉन्ट साइज़ होगा बड़ा स्मॉल होगा, तो आप थोड़ा सा जो बिहेवियर है, जो ये विंडो की अपीयरेंस है, एक तो इसमें क्या कर सकते हो आप, जो चेंज जो है इसका फ़ॉन्ट साइज़ क्या कर दीजिए, 16 कर दीजिए। तो इससे क्या होगा, थोड़ा सा फ़ॉन्ट साइज़ आपका बड़ा हो जाएगा।
फिर हमने यहाँ पे थोड़ा सा देखना चाहते हैं कि बिहेवियर हो गया, कलर्स पे आ जाते हैं, तो हम कहेंगे यूज़ सिस्टम कलर्स, तो उसमें हमारी जो जो बैकग्राउंड है वो थोड़ी सी वाइट आ जाएगी, तो उससे हमें बढ़िया थोड़ा सा जो इंटरफेस है वो बढ़िया नज़र आएगा। तो ये हमने सारी चीज़ें स्पेसिफाई कर दी हैं, हमने की स्पेसिफाई कर दी, हमने आईपी एड्रेस स्पेसिफाई कर दी। ये अब हमने क्या करना है, ओपन करना है। तो ये जब पहली बारी आप ओपन करेगा तो आपको ये एक मैसेज देगा कि your server host key is not cached in the registry. तो आपने क्या कर लेना है, यहाँ पे एक्सेप्ट कर लेना है। तो ये हमारा जो लाइनक्स इंस्टांस चल रहा है वो वाला हमारा ओपन हो गया। यहाँ पे EC2 यूज़र दिखा रहा है। तो अगर हम यहाँ पे PWD कमांड दिखाएंगे तो हमें ये क्या कर रहा है, ये दिखाएगा कि हम होम डायरेक्टरी में हैं। तो ये था हमने कैसे करना है इसको। इसके बाद हम इसको देखेंगे कि इसमें अगर हमने वेब सर्वर वगैरह लॉन्च करना है तो कैसे करना है। तो ये थी हमारे पास असेस करने की कमांड। अगर हमने कनेक्शन को टर्मिनेट करना है तो हम कहाँ से कर सकते हैं, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, टर्मिनेट हो जाएगा। तो आगे हम देखेंगे कि वेब सर्वर को कैसे इम्प्लीमेंट करना है और उसको कैसे असेस करना है।